तो जैसा कि हम बात कर रहे थे कि आशावादी व्यक्ति अपने परिणामों का कारणात्मक बुणारोपन मुख्यत बाहरी अस्थिर और विशिष्ट कारकों के लिए करते हैं तो यहां हमें ये समझना बहुत अवशक है कि ये बाहरी और आंत्रिक या अस्थिर और श्थिर या विशिष्ट और व्यापक जो कारक हैं वो क्याक होते हैं तो हम देख सकते हैं कि स्टेबल या श्थिर कारक वे हैं जो की जिन में परिवड़ितन संभव नहीं हैं अर्था व्यक्ति कुछ ऐसे कारण बताएगा जो की आगे चलकर बदले नहीं जा सकते जिनमें परिवर्तन नहीं हो सकता तो निराशावादी व्यक्ति ही ऐसे कारक बताएगा जो की परिवर्तन शील नहीं है जबकि जो एक सकारात्मक या आशावादी व्यक्ति है वो सदेव अपने नकारात्मक परिणामों के लिए और इस्थिर कारकों को जिम्मेदार बताएगा जिन में की परिवर्तन संभव है यानि अगर एक स्टूडेंट है तो वो ये कह सकता है यदि उसका परिक्षा परिणाम अच्छा नहीं आया तो एक स्टूडेंट जो आशावादी है वो कहेगा कि परिणाम अच्छा नहीं आया क्यूंकि मैं जादा मेहनत नहीं कर पाया या मैं एक्जाम में समय पर नहीं पहुँच पाया या इस साल का पेपर टफ था तो ये तीनों ही ऐसे कारकें जो दर्शार हैं कि इन सब में परिस्तितियों में परिवर्तन शीलता आ सकती है वो समय पर पहुँच सकता है, वो अधिक मैनत कर सकता है और पेपर नहो सकता है, अगली बार इजी आ जाए लेकिन अगर एक निराशावादी व्यक्ति है तो वो इसका कारण बताएगा कि मुझसे तो पढ़ाई ही नहीं होती मेरे जो टीचर है, सारे टीचर मुझसे परिशान है मैं तो एक्जाम अच्छा दे ही नहीं सकता तो ये ऐसे कारण है जो इस्थिरता को दर्शाते हैं कि वो एक्जाम अच्छा दे ही नहीं सकता उससे पढ़ाई होती ही नहीं वो फिक्स है कि वो ये काम कर ही नहीं पाएगा भविश्य में भी वो इस चीज के लिए निराशावादी है कि वो अच्छा रिजल्ट दे ही नहीं सकता. इसी तरीके से अगर हम बात करें इंटरनल और एक्स्टरनल कारकों की तो आशावादी व्यक्ति सदे भी अपने नकारात्मक परिणामों के लिए बाहरी परिस्थिती को जिम्मेदार ठहराएगा. अर्थात क्योंकि बाहरी परिस्थितिया वो ऐसी होंगी, अर्थात आंतरिक कारकों का अतात्परे है कि वो अपने नकारात्मक परिणाम के लिए स्वेम को जिम्मेदार ठहराएगा, वो कहेगा कि मैं इस कारे को करने योग्ये ही नहीं हूँ, मैं ये कर ही नहीं सकता, इतने घंटे पढ़ता हूँ, तो भी कुछ नहीं होता, इस तरीके के जो एक्स्प्लेनेशन है, वो नकारात्मक या निराशावादी व्यक्ति कहेगा, और वो सारे आंतरिक होंगे, उसके अंदर होंगे, जबकि जो आशावादी व्यक्ति है, वो एक्स्टरनल फेक्टर्स पे जादा फोकस करता है बाहरी कारकों पर, अर्थात वो कह सकता है कि सिचुएशन सही नहीं थी, एक्जाम टाइम में बहुत जादा डिस्ट्रिबेंस हो रहा था, पेपर का जो फॉर्मेट था, वो हमारे सिलिबस से अलग आ गया, तो इस तरीके के जो कारक हैं, वो बाहर स्पेसिफिक कारकों की बात करेगा, वो नकारात्मक परिणाम के लिए सदे भी कुछ विशिष्ट कारकों पर ध्यान देगा, अर्थात वो कहेगा कि टीचर पढ़ाने में सही नहीं था, या हमारा जो क्वेशन पेपर आया, वो सिलिबस से बाहर का था, उसमें कुछ दिक् कि एक्जाम तो होते ही ऐसे हैं, इन एक्जामों को क्लियर करना बहुत टव है, ये competitive एक्जाम तो बहुत जादा टव होते हैं, बहुत कम लोग पास कर पाते हैं, तो इस तरीके के जो विचार हैं, वो व्यापक एक चोटी सी चीज को वो व्यापक नजर्ये में रख लेगा कि ये तो संभव ही नहीं है, हो ही नहीं सकता तो ये basic जो attribution style में जो अंतर है वो आशावादी और निराशावादी व्यक्तियों में यही है कि आशावादी व्यक्ति अपने नकारात्मक परिणाम के लिए सदेव ही बहारी अस्थिर और विशिष्ट कारकों को असफलता का कारण बताता है जबकि निराशावादी सदेव ही इस्थिर व्यापक और आंतरिक कारकों को बताता है और इस तरहीके से आप देख सकते हैं कि यदि हम बात करें किसी भी बुरी घटना का अनुभव होने पर व्यक्ति उसमें आंतरिक कारक यदि ढूनने लगे यदि वो उसमें व्यापक कारकों को ढूनने लगे तो वो एक निराशावादी व्यक्ति है जबकि आशावादी व्यक्ति इसके विपरित कारे करता है तो ये बेसिक डिफरेंस और इसके आधार पर हम आशावादी और निराशावादी व्यक्ति में अंतर इसक्ष्टत बता सकते हैं, आशावादी सदेव ही आगे के लिए भविश्य के लिए उम्मीद छोड़ता है, उदमीद रखता है कि भविश्य में ये चीज सुधर सकती है, सही हो सकती है, जबकि निराशावादी व्यक्ति अपने कही चीजों पर रिजिड होता है, बहुत ही स्टरबन होता है या द्रिड होता है और वो ये सोच कर चलता है कि भविश्य में भी कोई फ्यूचर नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है इस चीज के नकारात्मक ताके सुधरने की, तो ये बेसिक के पास रहता है, जबकि सकारात्मक प्यक्ति उनसे एक डिस्टेंस मेंटेन करके रखता है, वो भूत की तरफ नहीं जाता, बलकि भविश्य के प्रती सकारात्मक परिणामों को लेकर बहुत ही द्रिड होता है, थैंक यू